नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे HIMACHAL PRADESH GK के IMPORTANT QUESTION। देखिए HIMACHAL PRADESH GK के IMPORTANT QUESTION जो है वो डिस्कस करेंगे। हर एक क्वेश्चन जो है वो exam पॉइंट ऑफ व्यू से जो है वो इंपॉर्टेंट है और डेफिनेटली आने वाले एग्जाम्स में आपकी हेल्प करेगा, जैसे कि पहले भी जो है वो करता रहा है। तो क्वेश्चन नंबर वन से जो है डिस्कशन की स्टार्ट करेंगे। बोलते हैं क्वेश्चन नंबर वन में बोलते हैं who among the following became judicial commissioner of Himachal Pradesh in 1960-1963। आपको पता होना चाहिए कि HIMACHAL PRADESH में जुडिशियल कमिश्नर भी जो था वो पहले हुआ करते थे। जुडिशियल कमिश्नर जो था वो 1948 में पहली बार बने थे और 1948 से 1967 तक जो था वो जुडिशियल कमिश्नर यहाँ पर रहे थे। तो वही यहाँ पर पूछा गया है कि 1960 से लेकर 1963 तक जो था वो जुडिशियल कमिश्नर जो था वो कौन रहे थे। तो वो रहे थे सी Shri T Rambhadran. Shri T Rambhadran option A जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अगर हम बात करते हैं जुडिशियल कमिश्नर की, तो फर्स्ट जुडिशियल कमिश्नर हिमाचल के कौन बने थे? वो बने थे justice J N Banerjee. Justice J N Banerjee का नाम आप पढ़ते हैं और ये कब से लेकर कब तक बने थे? 1948 में ये बन गए थे, 1956 तक ये रहे थे। उसके बाद 1956 में जो है वो फिर से जो है वो जुडिशियल कमिश्नर बनाए जाते हैं और श्री टी रामभद्रन को जो है ये 1956 में जो है वो बनाया जाता है। 1956 में टी रामभद्रन बन जाते हैं और 59 तक जो है ये रहते हैं। फिर से 1959 में जो है वो एक जुडिशियल कमिश्नर बनाए गए। 1959 में ये कौन बनाए गए थे? ये बनाए गए थे Shri C B Kapoor. C B Kapoor जो था वो बनाए गए थे और ये 1960, 1959 से लेकर 1960 तक रहे थे। 1960 में फिर से जुडिशियल कमिश्नर बनाए गए और वो किसको बनाया गया? वो फिर से बनाया गया श्री टी रामभद्रन को। टी रामभद्रन दो बार जुडिशियल कमिश्नर हिमाचल के रहे, एक 1956 टू 1959 रहे, दूसरा 1960 टू 1963 रहे। और 1963 में किसको बनाया गया? 1963 में जो था वो बनाया गया श्री ओम प्रकाश को। ये ओम प्रकाश जो है वो 1963 में बने और कब तक जो था ये रहे, ये 1967 जो तक, तक, तक जो था ये पोस्ट पर बने रहे। तो ये जुडिशियल कमिश्नर के बारे में हो गया। यहाँ से एक बात ध्यान रखनी है, जुडिशियल कमिश्नर और चीफ जस्टिस जो है वो अलग हुए। चीफ जस्टिस हिमाचल के अलग हैं, वो लिस्ट हम अलग से जो है वो पढ़ते हैं। पहले चीफ जस्टिस जो था वो श्री हमदुल्ला बेग जो था वो बने थे, उनके बारे में हम पढ़ते हैं। 1971 में वो पहली बार बने थे। ठीक है जी। अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोलते हैं, about what percentage of Himachal Pradesh total cultivated area is rainfed. तो बोलते हैं कि HIMACHAL PRADESH के कुल कृषि योग्य क्षेत्रफल का कितना भाग जो है वो वर्षा पर निर्भर करता है। देखिए अगर हम बात करें कि कितना जो टोटल कल्टीवेटेड एरिया जो HIMACHAL PRADESH का है वो रेन फेड है, वर्षा पर निर्भर करता है, तो वो लगभग 80% के आसपास जो है वो आता है। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। 80% के आसपास ये आता है। यहाँ से कुछ और डाटा भी हमारे पास है डिस्कस करने के लिए। तो देखिए HIMACHAL PRADESH में जो एवरेज रेनफॉल नोट की गई है वो 1251 एमएमएस जो है वो की गई है। एमएमएस मतलब मिलीमीटर्स में जो है ये बात की जा रही है। और सबसे ज़्यादा रेनफॉल जो हमें देखने को मिली वो कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में देखने को जो था वो मिली। और उसके बाद जो है वो हाईएस्ट रेनफॉल जो है वो चंबा में देखने को मिली, सिरमौर में देखने को मिली और मंडी में जो था वो देखने को मिली। तो ये पैटर्न आपने पूरा ध्यान रखना है कि सबसे हाईएस्ट रेनफॉल कांगड़ा में, उसके बाद चंबा में, उसके बाद सिरमौर में, उसके बाद मंडी में। और एवरेज रेनफॉल थी यहाँ पर one thousand two hundred fifty one M millimetres, ये आपने ध्यान रखना है। हमने जो है वो यहाँ पर एक और डाटा जो है वो पढ़ रखा है। हमने पढ़ रखा है कि HIMACHAL PRADESH में जो है वो 879 मिलीमीटर रेनफॉल जो है वो देखने को मिली जून 2023 से लेकर सितंबर 2023 के बीच में। और उसके बाद हमने पढ़ा है कि HIMACHAL PRADESH में जो है वो अगर हम इसको प्रीवियस के साथ कंपेयर करें तो पिछली बार हमें ये रेनफॉल इन्हीं महीनों में जून से सितंबर 2022 के बीच में जो था वो 734 मिलीमीटर्स देखने को मिली थी। और उसी तरह अगर बात की जाए अक्टूबर टू दिसंबर 2023, तो अक्टूबर टू दिसंबर 2023 ये रेनफॉल हमें 45 मिलीमीटर देखने को मिली थी। अगर इसी को अक्टूबर और दिसंबर के लास्ट ईयर इनके 2022 के साथ कंपेयर किया जाता है तो इस बार 2023 में थोड़ी सी कम रेनफॉल देखने को मिली। कम कैसे देखने को मिली? अक्टूबर टू दिसंबर 2023 में 45 मिलीमीटर हुई थी और अक्टूबर टू दिसंबर 2022 में ये 83 मिलीमीटर जो था वो हुई थी। तो ये 38% कम जो था वो देखने को मिली। तो ये डेटा सारा का सारा पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोलते हैं, बोलते हैं in which district of Himachal Pradesh is Dhar Verkot. तो बोलते हैं कि ये धार वैरकोट हिमाचल के किस जिले में स्थित है? देखो धार वैरकोट जो है वो मंडी जिले में पड़ती है, ऑप्शन डी मंडी जिला जो है वो सही आंसर है। मंडी देखो पहले तो मैं अभी इलेक्शन हुए लोकसभा के तो उन्हीं के कॉन्टेक्स्ट में बात करूंगा। देखो मंडी जो है वो इन टर्म ऑफ एरिया जो है वो इंडिया का सेकंड जो है वो लार्जेस्ट लोकसभा ये सीट है, इन टर्म ऑफ एरिया पूरे इंडिया की सेकंड लार्जेस्ट है ये। और अभी यहाँ पर हमें भारतीय जनता पार्टी की जीत देखने को मिली है, ये भी आपने ध्यान रखना है क्योंकि क्वेश्चन किसी भी तरह से पूछा जा सकता है। अभी क्वेश्चन देखिए, ये जो धार वेरकोट है इसकी हम बात कर रहे थे। धार वेरकोट जो है वो कहाँ से लेकर कहाँ तक फैली हुई है? तो ये रिवालसर से स्टार्ट हो जाती है, रिवालसर से ये स्टार्ट हो जाती है और कहाँ तक जो है वो फैली हुई है, सुकेत तक जो है ये फैली हुई है। रिवालसर से लेकर सुकेत तक जो है ये फैली हुई है। और सुकेत रियासत की स्थापना जो था वो राजा वीरसेन के द्वारा की गई थी। राजा वीरसेन वीरसेन के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी और सुकेत रियासत से ही अलग होकर मंडी रियासत जो था वो बाद में चलकर बनी थी। तो ये बेसिक सा हो गया। अगर हम और भी बात करते हैं कि मंडी में मुख्य रूप से कौन कौन सी पहाड़ियाँ जो है वो इस तरह की धारें जो है वो पड़ती हैं, तो एक घुग्गर धार जो है वो मंडी में पड़ती है, ये आपने ध्यान रखना है घुग्गर धार के बारे में। आपने सिकंदर धार जो है वो ध्यान रखना है। सिकंदर धार जो है वो ये सिकंदर लोधी के नाम पर ही जो है उसका नाम रखा गया है और ये सिकंदर धार जो है वो मंडी में पड़ती है। धार वैरकोट आपने जान लिया कि कहाँ पर पड़ती है। मंडी में मुख्य रूप से ब्यास नदी जो है वो बहती है और सतलुज नदी भी जो है वो मंडी को टच करती है। सतलुज नदी डिस्ट्रिक्ट मंडी में कहाँ पर एंटर करती है, तो सतलुज नदी जो है वो डिस्ट्रिक्ट मंडी में फिरनू विलेज के समीप जो है वो एंटर करती है। और मुख्य रूप से जो यहाँ पर बड़ी नदी बहती है वो ब्यास नदी बहती है, जिसकी अलग अलग सहायक नदियाँ जो हैं वो यहाँ पर बनती हैं आकर मंडी में। अगर मंडी में अगर आप इसकी सहायक नदियाँ देखेंगे तो मंडी में इसकी सहायक नदियों में उहल आ जाता है, उहल आ जाता है, हंसा आ जाता है, तीर्थन आ जाता है, सुकेती आ जाता है, सोन आ जाता है, बनेड़ आ जाता है। तो ये सारी मंडी में जो है वो इसकी सहायक नदियाँ हैं ब्यास की, ये ध्यान रखना है आपने। ब्यास नदी का वैदिक नाम जो है वो अर्जी क्या है। अभी कोई डाउट आपके मन में यहाँ से नहीं रह गया होगा डेफिनेटली। अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोलते हैं, बोलते हैं in which mountain range does the stream Banganga flow. तो बाणगंगा जो है वो कहाँ से निकलती है? वैसे ये क्वेश्चन हमने पहले भी पढ़ रखा है, परंतु चलो फिर से जो है हम इसको डिस्कस कर रहे हैं। पहले ऑप्शंस कुछ और थी, इस बार ऑप्शंस कुछ और है। देखो बाणगंगा नदी जो है वो कहाँ से निकलती है? बाणगंगा ब्यास की एक इंपॉर्टेंट सहायक नदी है जो कि डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में इसके साथ मिलती है। और बाणगंगा जो है वो धौलाधार से जो है वो निकलती है। धौलाधार ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। धौलाधार की कौन सी स्लोप से ये निकलती है? तो साउदर्न स्लोप ऑफ धौलाधार से जो है ये निकलती है, ये आपने ध्यान रखना है। अब जो भी बर्फ़ वहाँ से पिघलती है वहीं से ये नदी बनती है और ब्यास की आगे चलकर जो है वो सहायक नदी बनती है। कांगड़ा वैली में ये ब्यास की इंपॉर्टेंट सहायक नदी है। अगर हम बात करते हैं ब्यास की इस तरह की भी और सहायक नदियों की कांगड़ा वैली में, तो कांगड़ा वैली में बनेर हमें ब्यास की एक सहायक नदी जो है वो देखने को मिलती है, बनेर खड्ड जिसको कहते हैं, बनेर खड्ड। और ये जो है ये भी साउदर्न स्लोप ऑफ धौलाधार में जो पालमपुर के समीप कहीं से जो है वो निकलती है बनेर खड्ड, ये आपने ध्यान रखना है। इसी तरह चक्की आप पढ़ते हैं, चक्की जो है ये भी इंपॉर्टेंट सहायक नदी है एक ब्यास की। और चक्की के बारे में भी आप ये जानें कि ये साउदर्न स्लोप ऑफ धौलाधार से ही निकलती है, बर्फ़ पिघलती है वहीं से ये नदी निकलती है, परंतु डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में जो है ये मिलती है इसमें आकर कहीं। और इसी तरह गज हमें देखने को मिल जाती है, हरला हमें देखने को मिल जाती है, लूनी हमें देखने को मिल जाती है, अवा हमें देखने को मिल जाती है। अवा भी जो है वो ब्यास की एक सहायक नदी है, तो ये अवा भी आपने ध्यान रखना है, ब्यास की ही एक सहायक नदी है। धौलाधार की अगर हम पहाड़ियों की बात करते हैं तो धौलाधार की रेंजेस इंपॉर्टेंट हैं और मुख्य रूप से डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में, धर्मशाला में हमें ये देखने को मिल जाती हैं। और धौलाधार को अन्य किस नाम से जाना जाता है तो इसको मौलाक पर्वत के नाम से भी जो है वो जानते हैं, ये आपने ध्यान रखना है धौलाधार के बारे में। शिवालिक रेंज है दूसरी ओर ऊना में जो मुख्य रूप से पड़ती है, तो शिवालिक को जो है वो मानक पर्वत के नाम से जो है वो जानते हैं। इन्नर हिमालय की ये एक मेन रेंज जो है वो मानी जाती है और इन्नर हिमालय में ही पीर पंजाल भी हमें देखने को मिल जाता है। पीर पंजाल की अगर हम बात करें तो मुख्य रूप से चंबा रीजन में ये आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये डेटा यहाँ से हमने जान लिया सारा का सारा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या पूछा गया है। अगला क्वेश्चन बोलते हैं which temple around Shimla is said to have been founded by Sant Neem Karori of Nainital. तो बोलते हैं कि शिमला के आसपास स्थित किस मंदिर का निर्माण नैनीताल के एक प्रसिद्ध संत नीम करोड़ी द्वारा किया गया था। तो महाराज नीम करोड़ी जी के द्वारा जो था वो संकट मोचन मंदिर शिमला का बनाया गया था। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। अब देखो संकट मोचन मंदिर पहले तो ध्यान रखना है कि ये शिमला में स्थित है, परंतु इसके अलावा शिमला में कुछ और इंपॉर्टेंट मंदिर भी स्थित हैं। तारना, ये जो तारा देवी माता का मंदिर है ये जो है वो शिमला में जो है वो स्थित है और तारा देवी माता का मंदिर इंपॉर्टेंट है। लास्ट लास्ट टाइम जब प्रेसिडेंट यहाँ शिमला आई थी तो ये भी तारा देवी टेम्पल जो था वो गई थी, प्रेसिडेंट भी यहाँ पर आकर।
शिमला में ही जो है कामना माता का मंदिर भी जो है वो पड़ता है। कामना हिल्स आपने शिमला में सुना होगा, तो कामना हिल्स के ऊपर ही जो है वो कामना देवी माता का टेम्पल भी जो है वो बना हुआ है। साथ में ही आपने ध्यान रखना है कि शिमला में जो है वो सूर्य मंदिर भी जो है वो स्थित है। शिमला के नीरथ में जो है वो सूर्य मंदिर जो है वो स्थित है, ये आपने ध्यान रखना है। शिमला में जो है वो कालीबाड़ी टेम्पल भी जो है वो स्थित है। कालीबाड़ी टेम्पल जो है वो शिमला में स्थित है और माता श्यामला देवी के नाम पर जो है, जिनके नाम पर शिमला का नाम पड़ा है, वो उन्हीं को जो है ये समर्पित है कालीबाड़ी मंदिर। 1845 के आसपास जो था ये मंदिर यहाँ पर बनाया गया था। शिमला के सराहन में जो है वो माता भीमा काली का मंदिर भी जो है वो स्थित है। शिमला में हाटेश्वरी देवी टेम्पल भी स्थित है और हाटेश्वरी देवी टेम्पल हाटकोटी शिमला में जो है वो स्थित है। वो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में बनता है कि कहाँ पर ये हाटकोटी मंदिर जो है वो स्थित है। ये स्पेसिफिक रूप से हमने डिस्ट्रिक्ट शिमला के इंपॉर्टेंट टेम्पल जो है वो जाने। बहुत कम रेयर ओकेजन्स ऐसे होते हैं जब शिमला के टेम्पल जो है हम पढ़ते हैं, परंतु आज हमने शिमला के टेम्पल अच्छे से पढ़ लिए। इसी के साथ अगर हम हिमाचल के और भी टेम्पल्स की बात करें तो मैं एक टेम्पल भूतनाथ मंदिर रिवाइज करवाऊंगा। ये शिखर आर्किटेक्ट स्टाइल में बना हुआ है, क्योंकि लास्ट टाइम मैंने एक वीडियो में पूछा था आपसे कि भूतनाथ मंदिर कौन से आर्किटेक्ट स्टाइल में बना हुआ है, तो ये शिखर आर्किटेक्ट स्टाइल में बना हुआ है। राजा अजबर सेन के द्वारा इसकी स्थापना जो था वो करवाई गई थी। शिमला में ही जो है वो हमें देख, मंडी में ही हमें देखने को मिलते हैं, माधोराय टेम्पल देखने को मिलता है। मंडी में ही माता तारना देवी का मंदिर देखने को मिलता है। मंडी में ही पंचवक्रतुआ मंदिर देखने को मिलता है। मंडी में ही जो है मागरू महादेव टेम्पल देखने को मिलता है। इसके अलावा चंबा की ओर चलें तो चंबा के टेम्पल आए दिनों रिवाइज होते रहते हैं, जैसे कि चंबा का मणिमहेश टेम्पल, लक्षणा देवी टेम्पल, पेंटर चंबा का शक्ति देवी टेम्पल और शक्ति देवी और लक्षणा देवी मंदिर, ये दोनों पेंटर रूफ आर्किटेक्ट स्टाइल में बने हुए हैं। राजा मेरू वर्मन के द्वारा ये बनवाए गए थे। चंबा के राजा साहिल वर्मन थे, जिनके द्वारा चंबा शहर की स्थापना करवाई गई थी। उनके द्वारा लक्ष्मी नारायण मंदिर भी बनवाया गया था, जो कि ग्रुप ऑफ सिक्स टेम्पल है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, बोलते हैं which raja of Mandi annexed Drang and Gumma around 1554। तो बोलते हैं कि 1554 के आसपास मंडी के किस राजा ने द्रंग और गुम्मा की जो माइंस थी उनको अपने कब्जे कर लिया था। देखो अगर हम बात करते हैं द्रंग और गुम्मा की, तो राजा साहिब सेन थे ये। राजा साहिब सेन थे जिन्होंने गुम्मा और द्रंग की नमक की खदानों को अपने अधीन जो था वो ले लिया था, अपने अंतर्गत जो था वो कर लिया था। राजा साहिब सेन ऑप्शन ए सही आंसर होगा। 1554 में ये जो था वो मंडी के राजा हुआ करते थे और ये अकबर के समकालीन थे, ये आपने ध्यान रखना है। अकबर के ये समकालीन हुआ करते थे। मुगल पीरियड की अगर हम बात करें किसके समकालीन थे, मंडी की हम बात कर रहे हैं, तो मंडी रियासत की स्थापना जो था वो किसने की थी? बाहू सेन के द्वारा लगभग 1000 ईस्वी में जो था उसकी स्थापना की गई थी। मंडी शहर की जब भी बात की जाती है तो मंडी शहर की स्थापना जो था वो जैसे ही भूतनाथ मंदिर राजा अजबर सेन के द्वारा स्थापित करवाया गया तो उनके द्वारा मंडी शहर की स्थापना भी जो था वो करवाई गई थी।
और आपने ध्यान रखना है, साहिब सेन मंडी के राजा बने, इन्होंने गुम्मा और द्रंग की सॉल्ट की माइंस को जो था वो अपने अधीन ले लिया था। मंडी के राजा सिद्ध सेन भी जो था वो हुए। सिद्ध सेन जो है वो इम्पोर्टेंट है क्योंकि गुरु गोबिंद सिंह जो था वो इनके कार्यकाल के दौरान मंडी जो था वो आए थे। मंडी के एक राजा ईश्वरी सेन भी हुए। ईश्वरी सेन को संसार से, संसार चंद जो कांगड़ा का राजा होता था उसने बंदी बना लिया था। बारह वर्षों तक उसको बंदी बनाकर ही रखा गया। कहाँ पर रखा गया? नदौन में रखा गया उसको बंदी बनाकर। और उसको आज़ाद कब करवाया कब करवाया गया वहाँ से? तो जब गोरखाओं ने संसार चंद के ऊपर अटैक किया तो गोरखाओं ने उसे वहाँ से आज़ाद जो था वो करवाया था। और उसके बाद थोड़े टाइम के बाद हमें देखने को मिलता है कि अठारह सौ नौ में जो था वो मंडी सिखों के अधीन जो है वो आ जाती है। सिखों का कब्जा जो है वो यहाँ पर हो जाता है। समय बीतते बीतते हमें देखने को मिलता है कि विजय सेन एक यहाँ के राजा हुए और विजय सेन जो है वो इम्पोर्टेंट है क्योंकि इनके कार्यकाल के दौरान जो था वो लॉर्ड मेयो जो था वो मंडी की यात्रा पर जो था वो आए थे। इन्हीं के कार्यकाल के दौरान जो था वो हमें ये देखने को मिला कि लॉर्ड एल्गिन भी जो था वो मंडी की यात्रा पर आए थे। उसके बाद हमें मंडी के अंतिम शासक देखने को मिलते हैं तो राजा जोगिंदर सेन जो था वो मंडी के अंतिम शासक जो था वो थे। देखो ये जोगिंदर सेन वही राजा थे जिनको, जिनके कार्यकाल के दौरान मंडी में जो था वो एक सानन परियोजना जो है वो बनाई गई। सानन परियोजना जो है वो 1926 में ये बनाई जाती है, मतलब स्टार्ट हो जाता है काम। 1933 तक इसका पहला स्टेज जो है वो बनकर तैयार हो जाती है। इसे जो डिज़ाइन करने वाले थे, इसके जो चीफ इंजीनियर थे वो उनका नाम था कर्नल कर्नल बीसी बेटी, उनका नाम आपने ध्यान रखना है। और ये सानन ये सानन परियोजना जो है वो हमें चर्चा में देखने को भी जो है वो मिलती है। क्यों ये हमें चर्चा में देखने को मिलती है? क्योंकि पंजाब के साथ एक एग्रीमेंट हुआ था जिसमें पंजाब पंजाब के साथ जो एग्रीमेंट हुआ था उसमें हिमाचल ने इस परियोजना को जो था वो पंजाब को 99 इयर्स पर लीज़ के लिए दे दिया था। 99 इयर्स पर जो था वो लीज़ के लिए दे दिया था। अब लीज़ पर दे दिया गया था तो अभी वो लीज़ ख़त्म होने वाली है, इसीलिए जो है वो चर्चा में है। जोगिंदर सेन ही उस टाइम ये राजा होते जिनके बिहाफ पर ये लीज़ एग्रीमेंट जो था वो साइन किया गया था। अगला क्वेश्चन देखें, बोलते हैं which was the smallest princely state in Kangra region. तो बड़ा ही आसान क्वेश्चन है क्योंकि इस तरह के आसान आसान क्वेश्चंस भी स्टेटमेंट बनाकर एग्जामिनर पूछता है, तो हम इस तरह के आसान आसान क्वेश्चंस को भी कवर कर रहे हैं। अब देखो यहाँ पर बोलते हैं कि ये जो सब कांगड़ा रीजन था, कांगड़ा की जो सबसे छोटी ठकुराई हुआ करती थी, सबसे छोटी रियासत जो हुआ करती थी वो कौन सी हुआ करती थी? अगर कांगड़ा की सबसे छोटी ठकुराई रियासत की बात की जाती है तो वो कुटलैहर हुआ करती थी। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। अभी कल ही तो हम कुटलैहर के बारे में पढ़ रहे थे, जसमा और कुटलैहर के बारे में, कि जसमा ऊना जो है ना प्रेजेंट टाइम है वो जसमा और कुटलैहर रियासत का भाग हुआ करता था। तो हम क्या पढ़ते हैं कुटलैहर के बारे में, कुटलैहर रियासत की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो कांगड़ा की सबसे छोटी ये रियासत है और इसकी स्थापना जसपाल के द्वारा जो था वो की गई थी, ये आपने ध्यान रखना है। और संसार चंद जो कि कांगड़ा के राजा होते थे, इन्होंने 1786 ईस्वी में कुटलैहड़ पर जो था वो अपना कब्जा कर लिया था। इसके बाद गोरखाओं के द्वारा जब अटैक किया गया तो ये जो था वो संसार चंद के चंगुल से आज़ाद हो पाई थी। उसके बाद हमें देखने को मिलता है कि 1809 में जैसे कि मंडी सिखों के अधीन आ गया था, वैसे ही कुटलैहड़ भी जो था वो सिखों के अधीन जो था वो आ गया था। कुटलैहड़ के राजा नारायण पाल ने 1825 ईस्वी में जो था वो रणजीत सिंह से जो था, रणजीत सिंह से कोट वालवाह एक किला हुआ करता था। कोट वालवाह किले के लिए जो था वो युद्ध किया था। और ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कब ये युद्ध हुआ था, तो 1825 में ये किया था। किसने किया था? कुटलैहड़ के ये राजा थे नारायण पाल, इनके द्वारा किया गया था। और कुटलैहड़ के जो अंतिम शासक हमें देखने को मिलते हैं वो बृज मोहन जो है वो देखने को मिलते हैं। बृज मोहन का आपने ध्यान रखना है, ये कुटलैहड़ के अंतिम शासक थे। कल ही हमने ऊना के बारे में पढ़ा था कि यहाँ पर जो है वो ऊना के मैडी में बाबा बड़भाग सिंह का जो है वो मेला भी जो है वो लगता है। और ऊना में ही जो है वो जो बसौली क्षेत्र है यहाँ का, वहाँ पर पीर निगाह मेला जो है वो लगता है। यहाँ पर चिंतपूर्णी मेला जो है वो लगता है। 1966 से पहले जो था वो हमने पढ़ा था कि पंजाब के होशियारपुर ज़िले की ये तहसील ऊना जो था वो हुआ करता था। और 1966 में जब हिमाचल को ट्रांसफ़र किया गया तो हिमा 1966 से लेकर 1972 तक ये कांगड़ा ज़िले का भाग जो था वो रहा था। और 1972 में से पूर्ण राज्य का दर्जा जो था वो फाइनली मिल गया था। फिर ये ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोलते हैं, बोलते हैं which of the following female sex ratio of different states is correctly matched. तो कुछ एक स्टेट्स की फीमेल सेक्स रेशो यहाँ पर दी गई है, आपको बताना है कि कौन सी करेक्टली मैच की गई है। यहाँ पर लगभग हमने हिमाचल के जो पड़ोसी जो हमारे स्टेट हैं उन्हीं को कवर किया है। हिमाचल की कितनी है, क्या 972 है? बिल्कुल सही बात है। हिमाचल की तो आपको टिप्स पर याद है कि 2011 की जब जनगणना हुई थी और 2001 की जब जनगणना हुई थी तो हिमाचल की सेक्स रेशो क्या थी, 2011 में 972 थी और जब भी हम 2001 की बात करते हैं तो ये 968 जो था वो हुआ करती थी, ये ध्यान रखना है। बात करते हैं पंजाब की, तो पंजाब की 2011 की जनगणना के अनुसार 895 ही है, बिल्कुल सही दिया गया है। चंडीगढ़ की जब भी हम बात करते हैं तो चंडीगढ़ की 818 जो है वो आती है। और उत्तराखंड की जब बात की जाती है तो उत्तराखंड देखो, उत्तराखंड की 983 है क्या? नहीं, 983 यहाँ की नहीं है। तो यहाँ पर क्या बोला गया है, नॉट करेक्टली मैच यहाँ पर होना था, नॉट. पीडीएफ में मैंने आपको ये सही बिल्कुल प्रोवाइड करवाया है, जो मैंने पीडीएफ टेस्ट सीरीज ग्रुप पर जो था वो सेंड की थी, वहाँ पर तो हमने नॉट ही सेंड किया है, परंतु आपने यहाँ पर भी ध्यान रखना है कि नॉट होगा यहाँ पर, तो उत्तराखंड करेक्टली मैच नहीं है। उत्तराखंड की 983 नहीं है, यहाँ की 963 जो है वो सेक्स रेशो आती है एज पर 2011 सेंसस। तो ये आपने ध्यान रखना है। अभी यहाँ पर आप कुछ और बातें भी ध्यान रखिए, अगर आप पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं तो पीजीटी PAPER 1 के लिए लिमिटेड टाइम बच गया है और बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। अच्छे से मेहनत कीजिए और जितना भी टाइम आपके पास है उसको अच्छे से यूटिलाइज़ कीजिए, अच्छे से रिवीजन कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए। प्रैक्टिस अगर आपको अच्छे से करनी है तो आप हमारी टेस्ट सीरीज़ प्रैक्टिस कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज़ का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में दिया गया है। टेस्ट सीरीज़ जैसे ही आप प्रैक्टिस करेंगे आपको अपनी कमियां पता चलेंगी, नई चीज़ें सीखने को मिलेंगी और एक कॉन्फिडेंस भी आपके अंदर आएगा, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं exam में जो कॉन्फिडेंस से आप ठीक कर पाते हैं। तो कॉन्फिडेंस के साथ exam देना ज़रूरी होता है। टेस्ट सीरीज़ के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में दिए गए हैं, वहाँ से अवेल कर लेना। हाँ जी, सेक्स रेशो की हम बात कर रहे थे तो कुछ और एक स्टेट की हम सेक्स रेशो जो है वो जान लेते हैं। अगर हम ओवरऑल इंडिया की बात करते हैं तो इंडिया की सेक्स रेशो 2011 की जनगणना के अनुसार 943 थी, ये आपने ध्यान रखना है। अगर हम बात करते हैं हिमाचल की तो 972 थी, पंजाब की 895 थी, चंडीगढ़ की 818 थी, उत्तराखंड की 963 थी, हरियाणा की जो था वो 879 थी, हरियाणा की 879 थी सेक्स रेशो, ये ध्यान रखना है। दिल्ली की कितनी थी? दिल्ली की 868 थी, ये आपने ध्यान रखना है। शायद गुजरात एक exam में जो था वो पूछा गया था हिमाचल के ही किसी exam में कि गुजरात की जो था वो कितनी थी सेक्स रेशो, तो गुजरात की 919 थी, ये 919 थी। हाँ, केरल की पूछी जा सकती है तो केरल की थी 1084, 1084 जो था ये केरल की सेक्स रेशो थी। अभी देखो अरुणाचल प्रदेश में इलेक्शन हुए हैं तो अरुणाचल प्रदेश में आपको यहाँ से बताता हूँ 938 यहाँ की सेक्स रेशो है। सिक्किम में भी अभी इलेक्शन हुए थे और सिक्किम में जो है वो सिक्किम की कितनी है, सिक्किम की 890 है। तो हमने ऐसे ही करंट अफेयर के साथ इसको लिंक कर लिया और लिंक करके ये चीज़ें आपने जान ली तो डेफिनेटली हेल्प करेंगी exam में। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं by what name Kinnaur is called by Tibetans. तो तिब्बतियंस के द्वारा किन्नौर को किस नाम से जो है वो जाना जाता है। Exam में ये क्वेश्चन स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन पूछा गया था, तो किन्नौर में तिब्बतियंस को खुन्नू जो है वो कहते हैं, ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। किन्नौर में तिब्बतियंस को खुन्नू कहा जाता है। अगर हम किन्नौर के ही बारे में बात करते हैं, देखो किन्नौर जो है, किन्नौर को तिब्बतियंस के द्वारा खुन्नू कहा जाता है और इसी को जो है वो लेह में जो है वो लेह में जो है वो इसे माओ कहा जाता है। माना जाता है कि पांडव जब पांच पांडव जो था वो अपने वनवास पर थे तो काफ़ी टाइम इन्होंने जो था वो किन्नौर में काटा था। लगभग 12 वर्ष माने जाते हैं कि किन्नौर में इन्होंने काटे थे काटे थे। इन किन्नौर में जो मैरिज के टाइप प्रचलित हैं वो भी हम रिवाइज करते हैं। एक दम चालीसम है, वो आपने ध्यान रखना है। एक दरोस है, एक दुबदुब है, एक हचीस भी है इनके बीच में, जाने खंग है, जाने तंग है। तो ये सारे इनके बीच में कॉमन मैरिज के टाइम है। जाने खंग और जाने तंग बिल्कुल ही कॉमन मैरिज के टाइप यहाँ पर जो है वो होते हैं। ठीक है जी। दम चालीसम जो है वो एक लव मैरिज का टाइप होता है और दरोस जो हमने पढ़ा, दरोस जो है वो एक फोर्सफुली की जाने वाली शादी है, ये आपने नोट करना है। तो ये जो तीन चार पॉइंट हमने किन्नौर के बारे में जाने, एक लेह में इसको क्या कहते हैं, यहाँ के मैरिज के टाइप हमने जाने, पांडवों के बारे में हमने जाना। तो ये यहाँ से एक ना एक क्वेश्चन exam में बनने की संभावना है पूरी पूरी।
IMPORTANT QUESTION है क्योंकि ये। अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोलते हैं, बोलते हैं यहाँ पर which ruler of Chamba was appointed as guardian of Raja Dalip Singh of Guler. तो बोलते हैं कि गुलेर के राजा दिलीप सिंह जो थे ना, इनका गार्जियन किसको बनाया गया था, इनका संरक्षक जो था वो किसको बनाया गया था। क्या बात थी गुलेर की, जो किसी गुलेर के दिलीप सिंह का संरक्षण किसी को, संरक्षक जो था वो किसी को बनाना, बनाया गया, ये भी हम जानेंगे। पहले तो आप ये जानिए कि किसको बनाया गया था। तो ये उदय सिंह को बनाया गया था, ये चंबा के राजा हुआ करते थे। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अब अगर आपने बलोखरा सीरीज़ भी हमारी देखी होगी ना, तो उसमें भी हमने शायद गुलेर रियासत डिस्कस कर रखी है और उसमें हमने क्या पढ़ा है, हमने ये जाना है कि गुलेर रियासत जो है वो 1405 में जो है वो स्थापित की जाती है। 1405 में ये स्थापित की जाती है और इसकी स्थापना किसके द्वारा जो था वो की गई थी, राजा हरिचंद के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। कांगड़ा के ये राजा हुआ करते थे, फिर उसके बाद इन्होंने गुलेर की स्थापना जो था वो की थी। उसके पीछे की भी एक कहानी है, ठीक है जी। और अगर हम बात करते हैं यहाँ के राजा दिलीप सिंह की, तो यहाँ के राजा दिलीप सिंह का संरक्षक जो था वो किसको बनाया गया, वो चंबा के एक राजा को बनाया गया। चंबा के राजा ये उदय सिंह थे। ये बात है 1695 की। 1695 में राजा राज सिंह हुआ करते थे। राज सिंह की जो था वो मृत्यु हो गई और इनके जो पुत्र थे उनका नाम था दिलीप सिंह। दिलीप सिंह को राजा बनाया गया, परंतु दिलीप सिंह की आयु जो था वो केवल सेवन ईयर जो था वो उस टाइम हुआ करती थी। तो इनका संरक्षक बनाया गया चंबा के राजा उदय सिंह को। ये आपने ध्यान रखना है। और आपने ध्यान रखना है कि इनको ये समझा गया बाकी रियासतों के द्वारा कि यहाँ का शासक तो एक बच्चा है और कुछ एक रियासतों के द्वारा यहाँ पर आक्रमण कर दिया गया। जैसे कि उस टाइम जम्मू रियासत के द्वारा यहाँ पर आक्रमण किया गया था, बसौली रियासत के द्वारा यहाँ पर आक्रमण किया गया था। तो राजा उदय सिंह ने इनका साथ दिया। राजा उदय सिंह ने जो था वो राजा उदय सिंह ने जो था वो गुलेर रियासत के दिलीप सिंह का साथ जो था वो दिया था। और राजा उदय सिंह ने सिब्बा रियासत, कहलूर रियासत और मंडी रियासत, इन राजाओं की सहायता भी जो था वो यहाँ पर मांगी और इन राजाओं की सहायता लेकर जो था वो फिर जो आक्रमणकारी थे जैसे कि जम्मू और बसौली, उनको यहाँ से भगा दिया था। कहा जाता है कि दिलीप सिंह के कार्यकाल के दौरान बहुत सारे हिंदू जो हिंदू जो कलाकार थे ना, जो उस टाइम जो था वो हिंदू कलाकार मुगल दरबार में काम करते थे, परंतु नादिर शाह के द्वारा आक्रमण किया गया तो उन हिंदू कलाकारों को वहाँ से भागना पड़ा। तो वो पहाड़ी रियासतों में आकर पहुँच गए और दिलीप सिंह के द्वारा कुछ एक को जो था वो यहाँ पर संरक्षण भी जो था वो दिया गया था, ये आपने ध्यान रखना है। तो ये सारा हो गया दिलीप सिंह के बारे में। दिलीप सिंह इंपॉर्टेंट शासक हैं, इनके बारे में इंपॉर्टेंट बातें हमने जान ली। आगे हम डिस्कस करें उससे पहले देखो ALLIED SERVICES। ALLIED SERVICES का exam, इसकी डेट तो आ ही चुकी है, ये आपको पता है। तैयारी भी आपकी अच्छी खासी चली होगी, परंतु टेस्ट सीरीज अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं, अपनी स्टडी को एक अच्छी शेप देना चाहते हैं, तो टेस्ट सीरीज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स, कमेंट बॉक्स में दिया गया है। आप वहाँ से ईजिली जो है वो अवेल कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज जब आप प्रैक्टिस करेंगे ना तो आप में बहुत सारी इंप्रूवमेंट जो है वो होगी और बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने को भी मिलेंगी। एलाइड की टेस्ट सीरीज से आपकी बाकी exam की तैयारी भी जो है वो बहुत अच्छे से जो है वो हो जाएगी।
क्वेश्चन देखिए जी, क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं which district of Himachal Pradesh recorded the highest increase in density of population between 2001 and 2011। तो बोलते हैं कि HIMACHAL PRADESH के किस जिले में 2001 और 2011 ईस्वी के बीच में जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक जो था वो वृद्धि जो था वो यहाँ पर देखी गई थी। तो 2001 की और 2011 के बीच में जो वृद्धि हुई वो सबसे ज़्यादा कहाँ पर देखी गई थी डेंसिटी की, पॉपुलेशन डेंसिटी की, वो आपने कमेंट करके बताना है। पिछले कल बड़े ही अच्छे से मैंने इस क्वेश्चन को समझाया था। सबसे पहला ही क्वेश्चन हमने पिछले कल मिशन एलाइड में डिस्कस किया था, तो यहाँ से कमेंट करके जल्दी से बता दीजिए। अगर आपने हमें TELEGRAM पर ज्वाइन नहीं किया है, TELEGRAM पर ज्वाइन करने के लिए अपने TELEGRAM से at the rate all exam thirty one इस तरह से सर्च करना, आपको हमारा TELEGRAM चैनल मिल जाएगा। That's all, thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.